ED का विपक्षी निताओं से खूब लगाओ, UP के स्कूल में बेंच डिस्क का अभाओ, दिल्ली के स्कूलों में प्रिंसिपल ही नहीं, भरष्ट है हमारे अधिकारी ये बात खुद मंत्री जी ने कही, सांसद महोदय ने हाथ से साफ किया शौचाले, बिना सिक्षक ही चल रहे UP के कुछ विद्याल है, MP के किसान ने लहसुन पानी में बहाए, और 300 किलो प्यास के बस दो रुपए पाए, ये सारी छपी-छपी कहानिया इसे हिंदुस्तान की हैं, जिनने देखा तो गया, मगर अंदेखा कर दिया गया, तो आईए हम आपको दिखाते हैं इस हफते का द पढ़ेगा इंडिया के स्लोगन से करते हैं, मतलब सिक्षा जगत से करते हैं, इस हफते UP और दिल्ली के स्कूलों पर एक जानकारी सामने आई, UP के बेसिक सिक्षा राज्यमंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं संदीप सिंग जी, उन्होंने दो जानकारियां दी, जानकारी यानी करीब सत्तर हजार स्कूलों में डेस्क बेंचीव प्लब्द नहीं है, अगर आपको लग रहा है कि खवर इतनी ही है तो आप गलत हैं, मंत्री जी ने विधायकों के एक सवाल का विधान सभा में जवाद देते हुए यह भी बताया कि परिशदी ये स्कूलों में प्रिंसिपल के चौरासी प्रितिशत पद खाली पड़े हुए हैं, पहले बच्चों से कहा जाता था सोजाओ, वरना गबर आ जाएगा, समय के साथ इस डायलॉग में परिवर्तन आया, अब नेताओं से कहा जाता है, चुप रहिए, वरना एडी आ जाएगी, इंडियन एक पर एडी ने केस दर्ज करके जाच की है, उनमें से 95 फीजदी नेता विपक्ष के हैं, विपक्ष से कॉंग्रेस की याद आ गई, कॉंग्रेस एकर से बाद गैर कांधी कॉंग्रेस अध्यक्ष बनाकर इतिहास रचने की तैयारी कर रही थी, मगर तभी राजस्थान में खे हो गए, गहलोत समर्थक विधायकों ने सोनिया के भेजे दूतों से मिलने सही मना कर दिया, वो चाहते हैं गहलोती सीम रहें, सचिन पाइलट सीम ना बने, और इस तरह से एक बार फिर कॉंग्रेस का कच्छापन उजागर हो गया, अपनी विधायकों को पहले विश्वास म नहीं लिया और दिल्ली में बने प्लान के साथ राजस्थानी किले के लिए जीत करने के लिए कूच कर गए, नतीजा राजस्थान रंडभूमी बन गया, जहां अपने ही लड़ रहे हैं, राजस्थान और कॉंग्रेस की सियासत का उउट किस करवट बैठता है, ये जानने का तो नहीं पता, मगर 6 बोरी यानि 300 किलो प्यास बेच कर एक किसान 2 रुपए बचा पाया है, बहराल ये भी कहना ठीक नहीं है, किसान ने प्यास बोया, अपना खेत लगाया, पानी लगाया, खाट डाली, दवा डाली, रखवाली की, मजदूरी की, फसल काटी, उसे मंड से वापस घर भी नहीं लोट पाएगा, मामला शाजापुर MP का है, MP के मंसौर के नंद किशोर ने 24 बोरी लहसुन पानी में फेक दिया, चार बीगे में नंद किशोर ने लहसुन की खेती की, एक लाक की लाकत लगाई, और मंडी में कोई दाम नहीं मिल रहा, तो मजबूरन नंद किशोर ने ऐसा कदम उठाया, वहीं बिहार के कृशी मंतरी सुधाकर सिंग खुद स्वीकार कर रहे हैं कि उनके विभाग के अधिकारी भरष्ट हैं, और किसानों से 25 से लेकर 50,000 रुपय वसूलते हैं, कभी हरियों पवार की पंक्तियां हैं, आत्म हत्या की चिता प लेकर धरना देना शुरू किया, मांग नहीं माने जाने पर धरना चलता रहा, अब जम्मू कश्मीर प्रशासन ने हरताल कर रहे है कश्मीरी पंडित करमचारियों का वेतन रोकने का आदेश जारी कर दिया है, तो जमीन पर कश्मीरी पंडितों को ये दर्द दिया जा रहा और परदे पर पिक्षर दिखाई जा रही है कि कश्मीरी पंडितों के दर्द की इतनी चिंता कभी नहीं की गई कश्मीरी पंडितों के बाद आपको स्वच भारत अभियान का एक द्रिश्य दिखाते हैं हाथ से शौचाले साफ कर रहे ये महोदय मानिय सांसद जनारदन मिश मोदी जी के जनदिन के अवसर पर बालिका विद्याले गए थे महोदय कव श्वचाले गंदा दिखा तो बस मानिय हैं ने हाथ से उसकी सफाई करनी शुरू कर दी मानिय के इस सफाई अभियान पर विचित्र प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं MP के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान ने नायक फिल्म के अनिल कापूर की तरह डिंडोरी में उज्जुला योजना के तहट काड़ बनाने में लापरवाही करने के मामले में दियसो तीका राम अहिरवार को मंच से सस्पेंड कर दिया उन्होंने कहा कि गड़बड करने वालों को मैं नहीं छोड़ूँगा उन पर कड़ी कारिवाई की जाएगी जन्वरी लास्ट से अब हो गया सितंबर यह तो पहले के अभी सत्तर अजार का पूझाओ सत्तर में से तीसे क्यों बनी है सब क्यों नहीं बनी है लेकिन मुझे डर है इस फिल्मी नायक स्टाइल से सुर्खिया अच्छी बनेंगी सिस्टम तो नहीं सुदरता दिखता इस हफते का देखान देखा हिंदुस्तान आपको कैसा लगा यह हमें जरूर बताएं इस कारिक्रम को और लोगों तक भी पहुँचाएं अगले हफते मंगलवार शाम 7 बजे फिर होगी आपसे मुलाकात तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया